गोवा के पिछली विधानसभा चुनाओं में 17 सीट लाने के बावजूद भी कॉंग्रेस सरकार नहीं बना सकी थी ऐसे में पार्टी ने इस बार अपने सभी कैंडिडेट्स को नतीजे आने के पहले ही होटलों में शिफ्ट कर दिया है जानकारी के मताबिक नौर्थ गोवा के कैंडिडेट्स को वहाँ के एक होटल में रखा गया है जबकि साउथ गोवा के कैंडिडेट्स को एक सेफ प्लेस पर रखा गया है हाला कि कॉंग्रेस के सीनियर लीडर पी चितमरब ने इस बात का खंडन किया है भासकर से exclusive बातचीत में चितंबरम ने कहा कि हमारे एक लीडर का आज बर्थडे है जिसे celebrate करने के लिए सब होटल गए हैं मैं भी celebration में शामिल होने जा रहा हूँ इसमें विधायकों को होटल में बंद करने जैसी कोई बात नहीं है सुत्रों की माने तो पीची तंबरम, AICC, गोवा प्रभारी दिनेश, गुंडू राव, विपक्ष केनेता, दिगंबर कामत और राज कॉंग्रेस अध्यक्ष गिरीश चुडंकर पंजी में विधायकों के साथ डटे हुए हैं इस बार कॉंग्रेस किसे बेस्तर पर कोता ही नहीं बरतना चाहती। पांच मार्च को इन निताओं ने राहूल गांदी से मुलाकात करने के बाद आगे की रणिती बनाई थी। पीके सरकार बना दी थी। शेयर और डाउनलोड करें दैनिक भासकर आप